Hello guys, welcome back to my channel. मैं हूं राखी पंवार और आज की इस वीडियो में आपके साथ kasturi haldi के बारे में बहुत सारी जानकारी शेयर करूंगी। अगर आप kasturi haldi के बारे में पहली बार सुन रहे हैं तो आप यह जान लीजिए कि आपकी स्किन को किसी भी ब्यूटी प्रोडक्ट से ज़्यादा निखार दे सकती है kasturi haldi. Kasturi haldi को करकुमा एरोमेटिक भी कहा जाता है। ये एक जंगली हल्दी है जिसे भारत समेत कई दक्षिण एरिया के कई हिस्सों में कॉस्मेटिक के रूप में इस्तेमाल किया जा रहा है। kasturi haldi हमारी स्किन को नुकसान नहीं पहुंचाती है। kasturi haldi में एंटीबैक्टीरियल और एंटीसेप्टिक गुण होते हैं जो त्वचा संबंधी कई बीमारियों को दूर करने में हेल्प करते हैं। आपकी त्वचा के लिए kasturi haldi एक चमत्कार की तरह साबित हो सकती है। हल्दी में बहुत अच्छी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो आपकी स्किन की खोई हुई चमक को वापस लाने में हेल्प करते हैं। kasturi haldi रिंकल्स और एजिंग को कम करने में हेल्प करती है। हल्दी स्किन के टेक्सचर को बेहतर बनाती है, दाग धब्बों को ठीक करती है, रूखी सूखी त्वचा को कोमल बनाती है। आज की इस वीडियो में मैं आपको kasturi haldi से होने वाले पांच ऐसे बड़े फायदे बताऊंगी जिनको आप सुनकर हैरान रह जाएंगे, और एक मैं इसका नुकसान भी बताऊंगी वीडियो के एंड में जो आपको नहीं पता होगा, तो मैं वो भी आपके साथ शेयर करूंगी। तो आइए हम जान लेते हैं कि अगर आप kasturi haldi को अपनी स्किन पर लगाएंगे तो आपको कौन-कौन से बड़े फायदे मिलेंगे। पहला फायदा है ये टैनिंग को दूर करता है। अगर आपको टैनिंग की समस्या है तो kasturi haldi को आप अपनी स्किन पर लगाएं, एक पेस्ट बनाकर अपनी स्किन पर लगाएं तो आपकी ये समस्या दूर हो जाएगी। दूसरा फायदा है kasturi haldi कील मुहासों और दाग धब्बों को दूर करती है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल एजेंट गुण पाए जाते हैं जो त्वचा के दाग धब्बों को साफ करने में मदद करते हैं, आपकी स्किन को बेदाग बनाते हैं। तीसरा फायदा है ऑयली स्किन के लिए भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। ऑयली स्किन की वजह से हमें बहुत सारी समस्याएं होती है जैसे ब्लैक हेड, कील मुहासे, दाग धब्बे, लेकिन इन समस्याओं को ये kasturi haldi से दूर किया जा सकता है। अगर नियमित रूप से आप kasturi haldi को अपने फेस पर लगाएंगे, एक फेस पैक बनाकर लगाएंगे तो आपको इससे भी राहत मिलेगी। और चौथा फायदा है एंटी एजिंग। kasturi haldi में एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं जो त्वचा को ऑक्सीजन देने का काम करते हैं। ये उम्र बढ़ने के शुरुआती लक्षणों को रोकने में मदद करते हैं। साथ ही kasturi haldi झुर्रियों, फाइन लाइन को दूर करने में भी हेल्प करती है। अगर आप kasturi haldi को नियमित रूप से पेस्ट बनाकर अपने फेस पर लगाते हैं तो आपके शुरुआती में जो फाइन लाइन पड़ती हैं, झुर्रियाँ पड़ने लगती हैं, तो ये उनको रोकने का काम करती है। पांचवा फायदा है ये त्वचा से अनचाहे बालों को भी हटाती है। अगर kasturi haldi को नियमित रूप से आप अपनी स्किन पर लगाते हैं तो ये चेहरे के अनचाहे बालों की ग्रोथ को कम कर देती है। और अच्छे रिजल्ट पाने के लिए आपने kasturi haldi को नियमित रूप से अपनी स्किन पर अप्लाई करना है। और ये थे बड़े पांच फायदे जो kasturi haldi को अगर आप अपनी स्किन पर लगाएंगे तो आपको ये पांच ऐसे बड़े फायदे मिलेंगे। kasturi haldi स्ट्रेच मार्क के निशान को भी हटाने में हेल्प करती है, पिगमेंटेशन को दूर करने में हेल्प करती है। kasturi haldi में कई एंटीबैक्टीरियल एजेंट होते हैं जो पिंपल और दाग धब्बों को हटाने में हेल्प करते हैं। kasturi haldi डार्क सर्कल को हटाने में, बॉडी टैन को हटाने में, ऑयली स्किन के लिए और स्किन को यंग बनाने में भी हेल्प करती है। सुंदरता के लिए सबसे अधिक इस्तेमाल की जाने वाली kasturi haldi है।
kasturi haldi प्राचीन आयुर्वेदिक में सौंदर्य के लिए सबसे अधिक उपयोग की जाने वाली सामग्री है। बेशक खाना पकाने में इस्तेमाल होने वाली हल्दी और kasturi haldi में अंतर है। kasturi haldi में बहुत अच्छी मात्रा में एंटीसेप्टिक, एंटीबैक्टीरियल और एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं, जो आपकी स्किन से जुड़ी हुई बहुत सारी समस्याओं को दूर करने में हेल्प करते हैं। आप अपने फेस की समस्याओं के अकॉर्डिंग kasturi haldi से आप फेस पैक बना सकते हैं। तो आने वाली वीडियो में मैं आपके साथ ऐसे फेस पैक शेयर करूंगी जो आपकी फेस की समस्याओं को दूर करने में भी हेल्प करेंगे। kasturi haldi बहुत ज़्यादा गुणों से भरपूर होती है, तो आप जब अपना फेस पैक बनाएं तो किचन वाली हल्दी को अवॉइड करें और kasturi haldi को अपनी स्किन केयर रूटीन में शामिल करें। तो ये थे बहुत सारे फायदे जो मैंने आपको बताए kasturi haldi के बारे में। पूरी जानकारी मैंने आपको दी। आप इसको अपनी स्किन केयर रूटीन में ज़रूर शामिल करें, इससे ज़रूर फ़ायदा उठाएं। हल्दी को अपने फेस पर लगाने का एक नुकसान भी है जो मैं अभी आपको बताऊंगी। हल्दी को फेस पर लगाने का बस एक ही नुकसान है, अगर आप ज़्यादा टाइम तक हल्दी को अपने फेस पर लगा कर रखते हैं तो आपके फेस पर पीले रंग के निशान पड़ जाते हैं। इसलिए आप हमेशा ध्यान रखें, हल्दी को 20 मिनट से ज़्यादा अपने फेस पर लगा ना रहने दें। अगर हल्दी को आप अधिक मात्रा में अपनी स्किन पर लगाते हैं तो आपकी स्किन पर मुहासे भी निकल सकते हैं। तो ये थे बहुत सारे फायदे kasturi haldi के जो मैंने आपके साथ शेयर किए और नुकसान भी मैंने आपके साथ शेयर किए। जब आप हल्दी को अपने फेस पर लगाएं तो इन सभी चीज़ों का आप ध्यान रखिए, अच्छे से आप फेस पैक बनाएं, अपने फेस पर लगाएं और अपने फेस को ग्लोइंग बनाएं। अगर kasturi haldi को आप परचेज करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप kasturi haldi को परचेज कर सकते हैं। kasturi haldi हमारी स्किन को ग्लोइंग बनाने के लिए, यंग बनाने के लिए, सुंदर बनाने के लिए एक बेहतरीन मसाला है, तो आप इसको अपनी स्किन केयर रूटीन में ज़रूर शामिल करें। तो ये थी कुछ जानकारी kasturi haldi के बारे में जो मैंने अभी आपके साथ शेयर की। तो आज से ही आप kasturi haldi को अपनी स्किन केयर रूटीन में शामिल करेंगे और किचन वाली हल्दी को अपनी स्किन पर नहीं लगाएंगे। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो, मेरी दी हुई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर लेना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को शेयर भी कर लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।